अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अभी सऊदी में जो jawazat है उसकी तरफ से एक नई अपडेट दी गई है और अभी इकामा को लेकर भी एक नई अपडेट है। अगर आप सऊदी अरबिया में रहते हो तो आपके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में कुछ यहाँ पर नई सर्विस लॉन्च की गई है। इसमें यहाँ पर आपको क्या फ़ायदा होने वाला है दोस्तों, इसमें सबसे बड़ी बात है कि अगर आप छुट्टी पर गए हो और वहाँ पर अगर आपको कोई प्रॉब्लम है किसी भी तरीके की, तो आप जो है ऑनलाइन पूरी तरीके से सारा काम करवा सकते हो। तो ये सारी डिटेल हम आगे इस वीडियो में आपको बताएंगे, आप जरूर इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों, पहली अपडेट ही jawazat की तरफ से बताया गया है कि सऊदी के आंतरिक मंत्री प्रिंस अब्दुल अजीज बिन सऊद ने पासपोर्ट विभाग से संबंधित कई ऑनलाइन सेवाओं की शुरुआत अभी की है, जिसमें बताया गया है कि पासपोर्ट विभाग से संबंधित सेवाओं को प्राप्त करने के लिए गुरुवार को अबसार लोगों, अबसाल, अमल और मुकीम ई लॉन्च अभी उपलब्ध कराया गया है। मतलब इसके माध्यम से अभी तीन चार सेवा यहाँ पर उपलब्ध कराई गई हैं। दोस्तों, अभी सऊदी के पासपोर्ट विभाग के महानिदेशक मेजर जनरल सुलेमान अल याराहा ने ऑनलाइन सेवाओं और सुविधाओं के बारे में गृह मंत्री को जानकारी दी और गृह मंत्री ने आश्वासन दिलाया कि यह गृह मंत्री सऊदी अरब और जो विदेशी लोग हैं उनके लिए यहाँ पर सुविधा प्रदान करती है। इसके अलावा सऊदी के जो क्राउन प्रिंस है, मतलब जो अभी सऊदी के दो पवित्र मस्जिद के कस्टडियन है शाह सलमान है, क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान, उन्होंने निर्देश दिया कि अभी ऑनलाइन सेवाओं और सुरक्षा बेहतर और संभव तरीके से यहाँ पर अभी प्रदान किया जाएगा। दोस्तों, आगे बताया गया कि सऊदी नागरिक पंद्रह साल या उससे कम उम्र के बच्चों के लिए ऑनलाइन नए पासपोर्ट जारी करना, इसके अलावा उसका जो डेट है वो भी यहाँ पर बढ़ाने में सारा काम किया जा सकता है। प्रवास को नवीनीकृत करना और विदेश से निकास और वापसी वीजा का विस्तार करना भी यहाँ पर संभव बताया गया है। बाकी रोजगार के परावीक्षाधीन अवधि के दौरान एक निकास वीजा जारी किया जा सकता है। इसके अलावा पासपोर्ट विभाग के कई काम जो है बिना पासपोर्ट कार्यालय के गए यहाँ पर किया जा सकता है। मतलब काफ़ी काम यहाँ पर जो है वो सारा काम ऑनलाइन कर दिया गया है। अगर कोई भी विदेश में फंसा है, छुट्टी पर गया है, छुट्टी बढ़ाना चाहता है तो वो भी काम यहाँ पर किया जा सकता है। इसके अलावा जो एग्जिट एंट्री है और भी बहुत सारे काम यहाँ पर अब ऑनलाइन तरीके से किए जा सकते हैं। दोस्तों, अगली खबर अभी तंबाकू और सिगरेट को लेकर है, क्योंकि काफ़ी लोग अपना सफ़र करते हैं सऊदी अरब से और यहाँ पर अगर वो ज़्यादा जो तंबाकू और सिगरेट लेकर जाते हैं तो उनको कस्टम विभाग यहाँ पर जब्त कर लेता है। तो यहाँ पर आप कितने सिगरेट और कितनी यहाँ पर तंबाकू लेकर अपना सफ़र कर सकते हो, इसके बारे में हम आपको डिटेल में बताएंगे। दोस्तों, सऊदी अरब में धूम्रपान को यहाँ पर कम करना और आदत को समाप्त करने के लिए तंबाकू की कीमत कई गुना बढ़ा दिया गया है। मतलब यहाँ पर सिगरेट जो है एक पैकेट के दाम पाँच रियाल होते थे पहले, लेकिन अब यहाँ पर सत्रह रियाल कर दिया गया है। यही कारण कि लोग काले बाजार में तस्करी करके सिगरेट बेचते हैं, जो एक तरह से अवैध माना जाता है। सऊदी सीमा शुल्क अधिकारियों ने बताया कि 2019 में सिगरेट पर सीमा शुल्क लगाने, यात्री के साथ सिगरेट लाने के कानून में संशोधन करने और तंबाकू उत्पाद की निर्धारित संख्या से अधिक लाने वालों पर सीमा शुल्क भी यहां पर लगाने का फैसला किया गया है। सीमा शुल्क अधिकारियों ने बताया कि यदि निर्धारित संख्या से अधिक सिगरेट या तंबाकू उत्पाद परागमन यात्री के कब्जे में पाए जाते हैं तो उसको अस्थायी रूप से जब्त कर लिया जाएगा। यदि यात्री लौटने पर पंद्रह दिन के लिए अस्थायी रूप से जब्त सिगरेट का आर्डर दे सकता है तो जब्त की गई सिगरेट अस्थायी रूप से निर्धारित अवधि के बाद सीमा शुल्क मतलब विभाग में यहाँ पर जमा हो जाती हैं। इसके अलावा बताया गया है कि अभी सीमा शुल्क ने जो कानून यहाँ पर जिसमें छूट दिया गया है उसके लिए बताया गया है कि एक यात्री को अपने साथ 200 सिगरेट यानी 24 सिगार और 50 ग्राम तंबाकू लाने की अनुमति है। बड़ी मात्रा होने पर यह सामान जब्त किया जा सकता है। दोस्तों, सऊदी में काफ़ी लोगों के सवाल होते हैं कि अगर यहाँ पर हज के दौरान या हज में वहाँ पर कोई भी फिंगरप्रिंट हमारा हो जाता है तो क्या हम आउट पास बनवा कर अपने घर सफ़र कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है उन लोगों के लिए जो लोग हज या कुछ उम्रा करते हैं और उस दौरान यहाँ पर गलती करते हैं। तो तो सऊदी अरब में जो कानून बनाया गया उसके अनुसार बिना परमिट के हज करना निर्वासन के दंडनीय अपराध बताया गया है और हज परमिट के उल्लंघन के लिए जुर्माना के अलावा उन्हें राज्य से एक निर्दिष्ट अवधि के लिए निर्वासित किया जाता है। हज के दौरान जो लोग बिना किसी परमिट के मक्का मुकरमा या मसाअर मुकद्दस हज के स्थान में जाते हैं, जिनके दौरान जांच टीम यहां पर जो व्यक्तियों की उंगली का निशान लिया जाता है और उसको सिस्टम में चेक किया जाता है, उसके बाद यहाँ पर जो विभाग है वो यहाँ पर सील कर देता है। दोस्तों, यहाँ पर होता क्या है कि जिन व्यक्तियों की उंगली के निशान हज के उल्लंघन के सिलसिले में लिए जाते हैं वह देश से बाहर नहीं जा सकते हैं जब तक कि संबंधित संस्थान की समिति के सामने पेश न हो, जहां समिति स्थिति की समीक्षा करने के बाद उनके खिलाफ एक सज़ा जारी करेगी या उनके राज्य के निष्कासन की अवधि है या यहाँ पर कोई राशि जुर्माना यहाँ पर लगाया जा सकता है। दोस्तों, इसी जगह अगर आप सऊदी अरब में किसी भी निवास वीजा पर मतलब काम करते हो और उस दौरान आपका फिंगरप्रिंट हुआ है, मतलब आप यहाँ पर जो पासपोर्ट है वो खो चुके हो और यहाँ पर आपका निवास परमिट भी यहाँ पर कैंसिल कर दिया गया है, मतलब एक तरह से कहा जा सकता है कि आप यहाँ पर इनहास हो, बाहर भाग चुके हो, तो यहाँ पर क्या होगा कि आप जो है अपनी एम्बेसी के जरिए जो भी whait passport है उसको बनवाकर अपना सफ़र कर सकते हो। लेकिन यहीं पर अगर यहाँ पर उम्रा के दौरान उल्लंघन करते हो तो आपको यहाँ पर जो समिति है उसको यहाँ पर फैसला सुनाया जाएगा आपके खिलाफ और कुछ यहाँ पर जुर्माना या कुछ यहाँ पर हो सकता है, तभी आप जो है अपना सफ़र कर सकते हो। तो सऊदी अरब में रहते हो तो आप ज़रूर ये बातें ध्यान में रखें।